Hi guys, welcome to Noor's Tadka. तो आजकल बहुत अच्छी कच्ची कैरी मार्केट में आई हुई है, तो क्यों ना हम इससे भी बनाएं एक इंस्टेंट सा बनने वाला अचार जो 10 से 15 मिनट में बन जाता है और हमारे खाने के स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो कैरी को मैंने अच्छे से धो लिया है और फिर इसको सुखा लिया है। ये एकदम सूखी हुई होनी चाहिए और फिर हम इसको काटेंगे। तो जब हम इसे काटेंगे तो इतनी कच्ची हो रही होती है तो इसकी गुठली भी साथ ही कट जाती है। तो फिर भी हमने इसको ध्यान से सारी गुठली को हटा देना है। इस तरह से इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है और फिर हम इसको काटेंगे। तो आप इसको चाहे तो लंबा काट लीजिए या फिर छोटा-छोटा पतला-पतला काट लीजिए, ये आपकी मर्ज़ी है। तो मैं इसको छोटा-छोटा पतला काटूंगी, इससे ये खाने में इजी रहता है, रोटी के टुकड़े से आराम से ये लग जाता है। तो इस तरह से मैं छोटा-छोटा इसे काट लूँगी। तो सारी ही कैरी को हम इस तरह से काट लेंगे। मैंने आधा किलो के करीब कैरी ली है। अब सारी कैरी मैंने काट ली है। तो अब मैं इसके ऊपर डाल दूँगी आधा चम्मच नमक। नमक डालने से कैरी के अंदर जितना भी पानी होगा ये उसको रिलीज़ कर देगी, क्योंकि पानी ही हमारे अचार का मेन एनिमी होता है। तो हमने पानी को अच्छे से वॉश आउट करना है। तो अब इसको अच्छे से मिक्स करके हम पाँच मिनट के लिए साइड रख देते हैं। तब तक हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए लगेंगे कुछ सूखे मसाले, जिसमें मैंने लिया है एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच कलौंजी, एक चम्मच पीली सरसों, एक चम्मच लाल छोटी राई और एक चम्मच जीरा। अब इन सारे ही मसालों को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो एक पैन में डालकर इनको हम रोस्ट कर लेंगे ताकि इनके अंदर भी कोई थोड़ी बहुत नमी हो तो वो भी अच्छे से सूख जाए। तो सारे मसाले डाल लेंगे <clears throat> और दो से तीन मिनट के लिए इनको सेक लगवा लेंगे। तो हमने इनका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा ही इनको रोस्ट करना है। तो रोस्ट करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इनको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इनको मिक्सी में डाल के हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। आप चाहे तो इसको कूट भी सकते हैं। अब मैं मिक्सी में डालकर इसको बहुत बारीक नहीं पीसना है, दरदरा सा पीसना है। देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो चलिए अब हम अपनी कैरी चेक कर लेते हैं। देखिए इसने कितना पानी छोड़ दिया है, ये एकदम गीली गीली सी हो गई है। तो अब हम इसको एक छन्नी टाइप में रख देंगे और ऐसे फैला देंगे और पाँच मिनट इसको पक्खे के नीचे रख देंगे तो ये फटाफट से सूख जाएगी। तब तक हम पैन में एक करछी सरसों के तेल को गरम कर लेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा, धुएं निकल जाएंगे तो हम गैस को बंद कर देंगे और उसमें मैं डाल रही हूँ सात आठ पत-, करी पत्ता। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे अच्छा कलर आएगा, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर।
तो इन सारी चीज़ों को दो मिनट सेक लगवा लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे नमक। तो एक चम्मच मैं इसमें नमक का डाल दूँगी। और फिर जो हमने मसाला पीसा था उसको चार चम्मच हम इसमें डाल देंगे। तो नमक और मिर्च आप अपनी कैरी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि कोई कैरी मीठी होती है और कोई खट्टी होती है। तो इन सारे मसालों को हम इस तरह ऑयल गरम ही है, इसी में सेक लगवा लेंगे, हमने गैस ऑन नहीं किया है। तो दो मिनट इनको इस तरह से भून लेंगे और अब हम अपनी कैरी को देख लेते हैं। तो कैरी अच्छे से सूख गई है, अब इसको हम एक बाउल में डाल लेंगे और इस मसाले को भी डाल लेंगे। और इस मसाले को अब हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो अब आप चाहें तो इस अचार को आप दो तीन दिन धूप लगवा सकते हैं तो भी ये बन जाएगा। और अगर आप इसको इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो दोबारा से इसको पैन में पलट लीजिए और गैस पे रख देंगे इसको। मीडियम गैस पे छः से सात मिनट इसको सेक लगवा लेंगे और हमारी कैरी एकदम से अच्छे से गल जाएगी। तो छः सात मिनट मीडियम गैस पे इसको रोस्ट करना है और बीच बीच में इसको स्टिर भी करते जाना है। तो ये देखिए, अब हम एक पीस चेक कर लेते हैं। तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई है तो बस इसी स्टेज पे अब हम इसे बंद कर देंगे। तो वापस से मैं इसको उसी बर्तन में पलट लेती हूँ ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो बस हमारा instant aam ka achaar बनकर तैयार है। अब जब ये अच्छे से ठंडा हो गया तो मैंने इसको एक कांच के कंटेनर में पलट लिया है। कांच के एयरटाइट कंटेनर में इसको मैं फ्रिज में डाल रखूँगी तो पाँच से दस दिन इसको कुछ नहीं होगा। अगर आप इसको बाहर रखना चाहते हैं तो इसमें दो चम्मच सिरका का डाल दीजिए तो भी इसे कुछ नहीं होगा, दस से पंद्रह दिन ये आराम से चलेगा। तो अगर आपको मेरी अचार की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी ट्राई भी कीजिएगा।